नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel गौतम ज्ञान सागर में। मैं आपके साथ ANIL SHARMA और हम कर रहे थे Reasoning. ठीक है, Reasoning के पोर्शन को आगे बढ़ाते हुए Reasoning में हमारा चल रहा था डायरेक्शन का टॉपिक। डायरेक्शन की एक वीडियो हमने अपलोड कर दी है, अभी आगे वाले नेक्स्ट से हम कर रहे हैं जी। चलिए बढ़ते हैं हम क्वेश्चंस की तरफ जो हमारा चल रहा था। ठीक है जी, ठीक है, Reasoning में देखिए हम लोग कर रहे थे अपने डायरेक्शन का टॉपिक। तो डायरेक्शन में हम लोगों ने क्या किया था, पहले एक बेसिक सी चीजें सीखी थी जिसके अंदर मैंने आपको तीन चीजें बताई थी कि डायरेक्शन से हमारे तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक मैंने आपको बताया कौन सा प्रश्न पूछा जाता है कि मुंह किस दिशा में है। क्या पूछा गया कि मुंह किस दिशा में है, जिसके मैंने तीन चार क्वेश्चन आपको करवाए भी थे, उसमें से कुछ और क्वेश्चन हम लोग इससे करने वाले हैं कि मुंह किस दिशा में है। ठीक है, अब मुंह किस दिशा में अगर हमारे से प्रश्न पूछता है तो जैसे मान लो हमारे पास क्वेश्चन में ये बोल दिया कि राम और श्याम दो बंदे हैं जी। कौन है? राम और श्याम, राम और श्याम दोनों सुबह के समय एक दूसरे से मिलते हैं। क्या बोला? सुबह के समय, सुबह के समय एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं। श्याम ने देखा, मिलते हैं, फिर कहते हैं श्याम ने देखा, श्याम ने देखा कि राम की परछाई, राम की परछाई, राम की परछाई राम के दाएं ओर पड़ रही है, राम के दाएं ओर पड़ रही है, पड़ रही है। तो पूछेगा कि राम का, या पूछेगा श्याम का मुंह किस दिशा में है, श्याम का मुंह किस दिशा में है, मुंह किस दिशा में है, ये मेरे से प्रश्न पूछा गया जी। ठीक है, देखिए जब हमारे पास ऐसा प्रश्न आता है तो ये प्रश्न दो प्रकार से हमारे पास बनता है जी। ठीक है, ये मैंने लिखा सुबह के समय, ठीक है, ये सूर्य उदय के समय बोलता है, सुबह के समय बोलता है, कई बार ये सूर्य अस्त के समय भी आता है, तो यानी सूर्य अस्त वाला भी। अब मैं इस क्वेश्चन को आपको बताने वाला हूं कि क्या चीज हमारे पास है। देखिए एक चीज आपको, दो चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, क्या कि सूरज उगता कौन सी दिशा में है, पूर्व दिशा में, तो परछाई कौन सी दिशा में पड़ेगी हमारी, पश्चिम दिशा में। कौन सी पड़ेगी जी, पश्चिम दिशा में पड़ेगी। इस बात का आप ध्यान रखना, क्योंकि सुबह सुबह का केस है तो मैं सुबह सुबह वाला आपको कराने वाला हूं, शाम वाला भी चलो बता देंगे, शाम वाला बताएंगे। ठीक है, चलिए क्या था हमारे पास मैंने एक बात बता दी, क्या बताई थी कि ये हमारे पास डायरेक्शन है, ये वाली दिशा कौन सी होती है, उत्तर दिशा होती है, नीचे वाली दिशा कौन सी होती है हमारे पास दक्षिण दिशा होती है, और ये वाली दिशा कौन सी होती है मेरे पास पूर्व दिशा होती है, और ये वाली दिशा कौन सी होती है मेरी पश्चिम दिशा होती है। जब भी वो एक दूसरे से मिलेंगे सुबह के समय चाहे वो शाम के समय, एक दूसरे से ऐसे ही मिलेंगे जी, आमने सामने की तरफ मिलेंगे। क्या मिलेंगे, आमने सामने की तरफ हमारे वो मिलेंगे जी। ठीक है, आया बात समझ में? क्या बताया कि जब भी सूर्योदय के समय हो चाहे सूर्यास्त के समय हो, वो एक दूसरे से मिलेंगे ऐसे ही उत्तर दक्षिण की तरफ मुंह करके ही जी। अब क्योंकि सूर्योदय के समय था तो सूरज हमारा पूर्व में होगा और परछाई कहां पड़ेगी, इधर पड़ेगी। ये पर्सन जो भी खड़ा है, चाहे राम हो चाहे श्याम हो, उसका ये वाला दायां हाथ है, ये वाला क्या है, दायां। देखो मेरा भी राइट हैंड, आपका भी राइट हैंड है, इधर वाला क्या है, बायां यानी लेफ्ट हैंड है जी। लेकिन जो आपके जस्ट अपोजिट खड़ा होगा तो वो क्या हो जाएगा, जैसे मैं आपके जस्ट अपोजिट हो गया हूं, अब ये वाला मेरा लेफ्ट है, आप लोगों का राइट है जी। तो अपोजिट, ये अपोजिट हो गया इसका, यानी ये वाला उसका बायां बन गया और ये वाला क्या बन गया, उसका दायां हाथ बन गया जी। तो अब देखिए, अब यहां पर ट्विस्ट शुरू होता है। वो ट्विस्ट क्या है हमारे पास, देखो उन्होंने क्या बोला, क्या बोला उन्होंने जी, एक बात बोली कि श्याम ने देखा कि राम की परछाई राम के दाएं ओर पड़ रही है। किसके दाएं ओर पड़ रही है, राम। ये वाला जो पर्सन है इसके तो परछाई बाएं ओर पड़ रही है, और ये वाला जो पर्सन है इसके दाएं ओर पड़ रही है। यानी राम कहां है, यहां पर राम है, और श्याम कहां है, ये वाला श्याम है जी, नीचे वाला श्याम है। तो पूछा क्या था उन्होंने कि श्याम का मुंह किस दिशा में है, तो श्याम का मुंह किस दिशा में हमारा, उत्तर दिशा की ओर। तो इसका राइट आंसर क्या बनने वाला है जी हमारा, उत्तर दिशा की ओर उसका आंसर बनेगा। क्या बनेगा, उत्तर दिशा की ओर बनेगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको बाद में समझ में आ जाए। देखिए जी, राइटिंग थोड़ी सी खराब जरूर है, लेकिन आप इसको समझने की जरूर कोशिश कीजिए कि क्या है, साथ साथ मैं बोल भी रहे हूं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगर अच्छा चलो ये वाला मैं कह रहा था, अगर यहां पर हमारे पास इसकी बात बोल दे, सूर्य अस्त के समय बोल देता, तो देखो हमारे पास ये पूर्व दिशा है और ये वाली मेरे पास कौन सी दिशा है जी, पश्चिम दिशा है मेरे पास। सूर्य अगर अस्त के समय हो जाता तो हमारे पास यहां सूरज आ जाएगा और परछाई कहां चला जाएगी, इधर चली जाएगी। मिलेंगे दोनों ऐसे ऐसे, एक का उत्तर की तरफ मुंह होगा, एक का दक्षिण की तरफ मुंह होगा। ऐसे वैसे ये वाला दायां है और ये वाला उसका बायां है, ये वाला इसका बायां है और ये वाला इसका क्या है, दायां हाथ है जी, ये वाला। लेकिन अब पर्सन यहां से चेंज हो गया, क्योंकि ये बात बोली गई थी क्या, शाम के किसके ओर पड़ रही है, दाएं ओर पड़ रही है, बाएं ओर बोली थी, दाएं ओर पड़ रही है, राम के दाएं ओर पड़ रही है। तो राम ये वाला है और श्याम ऊपर वाला है। तो अब क्या बनेगा, श्याम का मुंह किस दिशा में है, किस दिशा में बनने वाला है, नीचे तरफ दक्षिण दिशा की ओर मुंह बनने वाला है। ठीक है, कभी भी टेढ़ा मेढ़ा वाला क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, आप ये दिमाग में सोचना भी मत, सोचना भी मत। बाय चांस मान लो आ जाता है, ठीक है, आ जाता है, मान लो ये बोल दिया ये पूर्व दिशा होती है, ये वाली मेरी पश्चिम दिशा होती है। मान लो हमारे पास पर्सन ऐसा आ ही गया कि उसके सामने परछाई पड़ रही है, तो वो एक दूसरे से ऐसे मिलेंगे, फिर दायां बायां का कोई चक्कर नहीं रहेगा। अगर मान लो सूर्य उदय का समय होगा, सूर्य उदय यानी सूर्य उगने का समय होगा, तो हमारे पास उसकी परछाई इधर वाले के मुंह पे पड़ेगी, ठीक है, इसके आगे पड़ेगी, तो आगे और पीछे की बात बोलेगा वो कि किसके आगे परछाई पड़ रही है, इसके आगे परछाई पड़ रही है, तो फिर उसका मुंह पश्चिम में बन जाएगा। अगर सूर्य अस्त के समय बोलेगा, कहेगा कि इसकी परछाई इसके आगे तरफ पड़ रही है, तो उसका पूर्व की तरफ हो जाए। पर ऐसा आता नहीं, सिर्फ वही आता है सूर्य सूर्य उदय के समय, दाएं बाएं का केस आता है, तिरछे वाला आपके लिए कभी नहीं आएगा, क्योंकि क्या माना जाता है, सूरज जो होता है वो सीधा सीधा ट्रेवल करता है, हालांकि करता तो यूं है लेकिन डायरेक्शन है वो इस चीज को नहीं मानती। वो कहते हैं कि सूरज हमारे सिर के ऊपर से खड़ा होकर निकल जाता है सीधा। तो ये वाली बात है जी, क्योंकि तिरछा तो अलग अलग दिशाओं की बात है, कहीं पर ऐसे घूमता है, कहीं पे बिल्कुल सीधा सीधा भी जाता है जी। मौसम क्या बात है, सर्दियों में हमारे लिए थोड़ा टेढ़ा हो जाता है और गर्मियों में बिल्कुल सिर के ऊपर से निकलता है जी। तो ये वाली बात है, ये फर्क पड़ता है हमारा मौसम के हिसाब से फर्क पड़ता है, क्वेश्चन के हिसाब से कभी फर्क नहीं पड़ने वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, देखिए जी मुझसे क्वेश्चन पूछ लिया, इसे मुंह से ही बोला, मुंह वाला क्वेश्चन से बोलो। क्या बोला कि सीता है, सीता घर से विद्यालय जाते समय, क्या बोला, सीता घर से विद्यालय जाते समय, जाते समय दो बार बायां ओर, अच्छा बायां समझ में आने लग गया होगा, बायां ओर क्या होता है जी हमारे पास, बायां होता है हमारा लेफ्ट साइड, क्या होता है हमारा लेफ्ट साइड होता है, और एक बार दाईं ओर मुड़ती है, एक बार दाएं ओर मुड़ती है, दाएं ओर मुड़ती है जी, ठीक है, मुड़ती है, ठीक है। यदि उसके विद्यालय का मुंह, यदि उसके विद्यालय का मुंह, विद्यालय का मुंह पश्चिम दिशा में खुलता हो, पश्चिम दिशा में खुलता हो, खुलता हो, तो सीता ने घर से निकलते समय, तो सीता का घर से निकलते समय, निकलते समय किस दिशा में मुंह था, किस दिशा में मुंह था, ये आपसे पूछ लिया, किस दिशा में मुंह था, ये प्रश्न आपसे पूछा गया, ठीक है। थोड़ा समझ में आ गया होगा, राइट में थोड़ी सी मैं ऐसे ही लिख रहा हूं, कल से एक काम करूं, मैं एक पीपीटी बना के ले आया करूंगा, उसको आप थोड़ा सा देख लिया करोगे ताकि आपको समझ में आए, स्क्रीन लो तो आपको अच्छे से दिखने भी लगे जी, ठीक है। चलिए ये वाली चीज मुझे दी हुई है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप बाद में करो तो आपको समझ में आ जाए। चलिए मैं शुरू कर रहा हूं क्वेश्चन। देखो उन्होंने क्या बोला कि सीता जब घर से विद्यालय जाती है, घर से विद्यालय जाती है तो क्या करती है, घर से विद्यालय जाती है तो दो बार तो वो लेफ्ट यानी बायां और मुड़ती है और एक बार क्या मुड़ती है, दायां और मुड़ती है। ये मेरे पास पर्सन बोला गया जी, ठीक है। फिर क्या कहते हैं, उसके विद्यालय का मुंह है वो कहां खुलता है जी, पश्चिम दिशा में। विद्यालय का मुंह कहां खुला, पश्चिम दिशा में विद्यालय का मुंह खुलता है, विद्यालय का मुंह खुलता है, ठीक है, ठीक है। एक बार मैं इसको रेज कर रहा हूं, आप थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड ही ले लेते हैं अपन। नेक्स्ट स्लाइड हमारे पास आ गई जी, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड की अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या है जी, पिछले वाले की बात करें, पिछले वाला, ठीक है जी। देखिए हमारे पास क्या है, देखिए बात की गई हमारे पास किसकी, कि सीता की। सीता का अब मैं पहले दिशाएं लिख देता हूं। ये वाली दिशा कौन सी होती है, उत्तर दिशा। ये वाली कौन सी होती है, दक्षिण दिशा। और ये वाली मेरे पास कौन सी दिशा होती है, पूर्व दिशा। ये वाली मेरे पास कौन सी होती है, पश्चिम दिशा, ठीक है। अब देखो यहां सबसे बड़ी कंफ्यूजन क्या आने वाली, ये होने वाली है कि सीता का विद्यालय का मुंह पश्चिम दिशा में खुलता है। यहां पर हम गलती क्या करने वाले हैं, हम सीता का विद्यालय पश्चिम दिशा में बनाने वाले हैं। ऐसा कुछ नहीं जी, मैं विद्यालय यहां बना दूंगा, यहां बना दिया जी मैंने, ये लो विद्यालय बना दिया जी मैंने, बीच विद्यालय बना दिया, किसी भी डायरेक्शन में नहीं बनाया। पर उसके विद्यालय का मुंह, विद्यालय का मुंह क्या है हमारे पास, विद्यालय का मुंह ये था हमारे पास जी, ये विद्यालय का मुंह पश्चिम दिशा में खुलता है, ये लो पश्चिम दिशा में उसका विद्यालय का मुंह खोल दिया जी। लेकिन हमारे पास जो पर्सन में क्या कहा गया, वो घर से विद्यालय जा रही है, घर से विद्यालय जा रही है जी, और विद्यालय जाती है तो क्या करती है, दो बार बायां और एक बार दाएं और मुड़ जाती है। क्या, एक बार दाएं और मुड़ जाती है। तो देखो यहां दिक्कत क्या आने वाली है, घर से विद्यालय गई, दो बार बायां एक बार दाएं, अगर हम वापसी उसको विद्यालय से घर भेज दें तो क्या ये चीजें उल्टी नहीं हो जाएगी? दो बार बायां वाली कहां हो जाएगी हमारे पास, दो बार बायां वाली दो दायां हो जाएगी, और दो एक दायां है वो एक बायां हो जाएगा, क्या बन जाएगा, एक बायां और बन जाएगा, ठीक है, ऐसा बन जाएगा हमारा, बिल्कुल जस्ट उसका उल्टा हो जाता है, ठीक है। ऐसा आप देखना आप लोग, जैसे कहीं एकेडमी या लाइब्रेरी में आप जाते हो तो जाते हो तो आपका जो इधर राइट मुड़ते हो तो आते हो तो आपको लेफ्ट मुड़ना पड़ता है, तो वो जस्ट उल्टा हो जाता है। तो वैसा ही हम यहाँ करने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास डायरेक्शन विद्यालय के दिए तो विद्यालय से घर एक बार वापसी भेजते हैं।
यहां से उसको कहा भी तू घर चली जा, आज तेरी छुट्टी है, तो वो ऐसे जाएगी जी, जाने बाद क्या मुड़ेगी, दो बार दाएं और मुड़ेगी, तो एक बार दायां मुड़ा, दूसरी बार दायां मुड़ गई जी। अब कहां मुड़ने वाली है, बायां और। अब बायां और मुड़ेगी तो ऊपर की तरफ ही बनेगी बाएं ओर, क्योंकि देखो हमारे पास ऐसे जा रही है तो बायां मेरा ऊपर की तरफ बनेगा, लेफ्ट मेरा ऊपर की तरफ बनेगा। घर पहुंच गई जी। तो अब घर से जब निकली थी कौन सी दिशा की ओर उसका मुंह था, नीचे कौन सी दिशा है जी, दक्षिण, उत्तर तो हमारा आ ही चुका है। जब घर से निकलेगी तो कौन सी दिशा में, दक्षिण दिशा में। अब आपके माइंड में एक बात जरूर घूम रही होगी, क्या कि जरूरी थोड़ा ना एक दायां दो दायां और एक बायां घूमी, एक दायां एक बायां घूमी होगी। तो देखो स्कूल से निकली, एक बार दायां ले लिया, एक बार बायां ले लिया, अब तो दायां लेना ही पड़ेगा, ठीक है, दायां ले लिया, घर पहुंच गई। घर से जब निकलेगी वापसी तो कौन सी दिशा की ओर मुड़ेगी, दक्षिण दिशा में। तो दोस्तों इस चीज का कभी ध्यान फर्क नहीं पड़ने वाला, चाहे बंदा तीन बार टर्न ले चाहे चार बार टर्न ले, लगातार ले या साइड में ले, उसका मुंह तभी चेंज होता है जब वो टर्न लेता है, और टर्न का हिसाब से हमारा क्वेश्चन हो रहा है, तो इसका कभी नहीं फर्क पड़ने वाला, हमेशा दक्षिण दिशा बनेगा, चाहे पहले बायां लेके फिर बाद में दो दायां ले लेना, नहीं फर्क पड़ने वाला जी। तो इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, दक्षिण, बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ, ठीक है, आया गया होगा आपको समझ में। पिछले वाला भी हम इरेज करते हैं। अच्छा इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, ताकि आपको क्वेश्चन करने में समस्या ना आए जी। पिछले वाला तो मैंने इरेज कर दिया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, अगले क्वेश्चन में अगर बात करें तो हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है जी, डायरेक्शन का ही क्वेश्चन है हमारे पास। क्या बोला गया, राम पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में तीन किलोमीटर चलता है, तीन किलोमीटर चलता है, फिर बाएं ओर मुड़ता है, बाएं ओर मुड़ता है और पांच किलोमीटर चलता है। क्या बोला, बाएं ओर मुड़ता है और पांच किलोमीटर चलता है, पांच किलोमीटर चलता है। फिर दायां ओर मुड़ता है, फिर क्या बोला, दायां ओर मुड़ता है, दायां ओर मुड़ता है और, और दायां ओर मुड़ता है और नौ किलोमीटर की दूरी तय करता है। इसकी नौ किलोमीटर की दूरी तय करता है, दूरी तय करता है।
तय करता है, ठीक है। फिर क्या बोला, कहां कहां हमने पूर्व की ओर चला जी, फिर बायां पांच मीटर चला, फिर दायां और नौ चला दिया जी। अब हमारे पास क्या बोला, फिर वह अंत में, अंत में दाईं ओर मुड़कर, अंत में दाईं ओर मुड़कर, दाएं ओर मुड़कर पांच किलोमीटर की दूरी तय करता है, पांच किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो अब वह, अब वह आरंभिक बिंदु से, बिंदु से कितनी दूरी पर है, कितनी दूरी पर है, ये प्रश्न मेरे से पूछा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि मैं अब इसको सॉल्व कराने वाला हूं क्वेश्चन को, ठीक है, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए बढ़ते हैं, हमारे पास क्या है क्या नहीं। क्या बोला गया, पूर्व दिशा में राम इधर जा रहा है, इधर कितना जा रहा है हमारे पास, तीन किलोमीटर जा रहा है। फिर वह बायां और मुड़ता है। अच्छा, इसको एक बार आप दूसरे कलर में ले लेते हैं ताकि इसके ऊपर आए तब भी हमें समझ में आ जाए। इधर लिया तीन चला जी, फिर बायां ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ कितना चला जी हमारे पास, पांच। फिर क्या कहते हैं, दायां और मुड़ जाता है और नौ मीटर की दूरी करता है, ठीक है। फिर दायां और मुड़ता है कितने, नौ मीटर, ऐसे नौ मीटर की दूरी तय कर लीजिए दायां और। अंत में दाएं और मुड़ता है और पांच मीटर की दूरी तय करता है। अंत में दाएं और मुड़कर यहां पर पांच मीटर की दूरी तय करता है। कहते हैं अब आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी है हमारे पास। तो देखिए एक बात सोचने वाली क्या थी, यहां से ऊपर पांच गया, पांच वापसी आ गया, मतलब ये ये इसके सीध वाली डिस्टेंस हमारा बिल्कुल सही बनने वाला है, है ना। क्या बनने वाला है, ये वाला डिस्टेंस बिल्कुल सेम ऐसे वाला बनने वाला है हमारे पास। चलिए ठीक है, चलिए हमारे पास अब क्या क्या था, ये वाली चीज आई हमारे पास, ये वाला डिस्टेंस, तो यहां से यहां के बीच की दूरी मुझे बतानी है, तो ये वाली दूरी मेरे कितने बनने वाली है, तीन तो ये थी, नौ ये थी, टोटल कितनी होगी मेरे पास, बारह, क्या था हमारे पास, किलोमीटर का डिस्टेंस बन गया। तो आरंभिक बिंदु से वो कितनी दूरी पर है, बारह किलोमीटर की दूरी पर है, ठीक है। आपको समझ में जरूर आया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। इस क्वेश्चन को आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसको आराम से बाद में करके देखना जी, ठीक है। चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो हमारे पास अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया है कि मोहन, मोहन थोड़ा सा साइड में लिख लेते हैं, मोहन दक्षिण दिशा में, दक्षिण दिशा में छह किलोमीटर की दूरी तय करके, छह किलोमीटर की दूरी तय करके, छह किलोमीटर की दूरी तय करके बाएं ओर मुड़ जाता है, बाएं ओर मुड़ जाता है, बाएं ओर मुड़ जाता है, मुड़ जाता है। फिर वह सात किलोमीटर की दूरी तय करता है, सात किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। फिर वह सात किलोमीटर की दूरी तय करता है, सात किलोमीटर की दूरी तय करता है। फिर बाएं ओर मुड़कर, फिर बाएं ओर मुड़कर, फिर बाएं ओर मुड़कर, फिर बाएं ओर मुड़कर, बाएं ओर मुड़कर 18 किलोमीटर की दूरी तय करता है, 18 किलोमीटर की दूरी तय करता है, करता है। अंत में, अंत में बाएं ओर मुड़कर, अंत में बाएं ओर मुड़कर, बाएं ओर मुड़कर, अंत में बाएं ओर मुड़कर 12 किलोमीटर की दूरी तय करता है, 12 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तय करता है, ठीक है। तो अब वह आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी और किस दिशा में, क्या पूछा गया? अब वह आरंभ से कितनी और किस दिशा में है, यह हमसे प्रश्न पूछा है। कितनी दूरी पर है, किस दिशा में हमसे प्रश्न पूछा है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि अब मैं करूं तो आपको समझ आए। वैसे तो कोई दिक्कत नहीं, मैंने साइड में इसीलिए इसको आधा रखा था। चलिए, मोहन दक्षिण दिशा में कहा नीचे तरफ चल पड़ा जी, कितना चला? छह चल पड़ा। फिर बायां मुड़ गया, बायां इधर बनेगा और इधर मुड़कर कितना चला जी हमारे पास? सात चला जी। फिर दोबारा बायां मुड़ गया, अठारह चला, ऊपर की तरफ बायां बनेगा, अठारह चल पड़ा, मतलब इससे भी ऊपर चल पड़ा जी, अठारह चल पड़ा जी। फिर क्या कहते हैं, अंत में बाएं और मुड़कर बारह चल पड़ा, इधर बारह आ गया, इधर इस साइड बारह।
तो कहते हैं कि आरंभ से वह किस दिशा और कितनी दूरी पर है। यहां से दिशा तो मैंने निकाल दी जी, दिशा तो निकालनी बड़ी आसान होगी मेरे लिए, ठीक है। कैसे, यहां पर डायरेक्शन बना देता हूं, उत्तर, पूर्व, दक्षिण और ये वाली मेरी पश्चिम। तो आरंभ से किस दिशा की ओर है, उत्तर पश्चिम दिशा की ओर है। किस दिशा की ओर है, उत्तर पश्चिम दिशा की ओर है। तो आंसर एक तो मेरा निकल गया उत्तर पश्चिम वाला, उत्तर पश्चिम वाला। अब मेरे से दूरी पूछ रहा है, तो दूरी के लिए मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, क्या बताया था जी, है कुछ याद? क्या बताया था कि हमें मिनिमम डिस्टेंस निकालना होता है, और मिनिमम डिस्टेंस कैसे निकलेगा जी हमारा, इन दोनों पॉइंटों को मिलाने के लिए मुझे ऐसे वर्टिकली कितना चलना पड़ेगा और ऐसे हॉरिजॉन्टली कितना चलना पड़ेगा। अच्छा, इस वर्टिकली अगर डिस्टेंस की बात करूं तो ये वाला डिस्टेंस मेरे पास कितना बनने वाला है, देखो यहां तक टोटल मेरा अठारह था, छह कम हो गया तो ये वाला कितना बच गया मेरे पास बारह। ये वाले डिस्टेंस की अगर मैं बात करूं तो ये टोटल मेरे पास कितना था, बारह था, उसमें से यहां तक सात हो गया तो ये वाला कितना बचेगा पांच। बस अब तो प्रॉब्लम ही सॉल्व होगी। तिरछे वाली लाइन निकालने के लिए क्या करना होता है, तिरछे वाली लाइन निकालने के लिए दोनों का वर्ग करके जोड़ के उनका वर्गमूल निकालना होता है। तो बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, पांच का वर्ग पच्चीस, जब इनको जोड़ के उसका वर्गमूल निकालूंगा तो वर्गमूल एक सौ उनहत्तर आएगा, जो कि किसका होता है तेरह किलोमीटर इसके बीच का डिस्टेंस निकलेगा। ठीक है, तो उत्तर पश्चिम दिशा तो आ गई थी, आरंभिक बिंदु से वह तेरह किलोमीटर के डिस्टेंस पर भी है जी। ठीक है जी, आया आपको समझ में? देखिए जी, अच्छा एक चीज और, अगर आपसे यही क्वेश्चन इसमें ये और पूछ ले कि अब उसका मुंह किस दिशा में है। देखो दोस्तों कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मुंह किस दिशा में है, अब किस दिशा में, दोनों अलग अलग पॉइंट है। मुंह किस दिशा में जब पूछता है तो एरो इंडिकेट करता है, जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियो बताया था आपको, एरो इंडिकेशन बताता है कि मुंह किस दिशा में, मुंह किस दिशा में उसका इधर और इधर कौन सी दिशा बताई मैंने, पश्चिम दिशा बताई है, पश्चिम दिशा। तो उसका मुंह किस दिशा में, पश्चिम दिशा में। लेकिन अब वो आरंभिक बिंदु से किस दिशा में, उत्तर पश्चिम दिशा, और कितनी दूरी पर हमारा, तेरह किलोमीटर के डिस्टेंस पर। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए ताकि आपको करने में बाद में समस्या ना आए जी। ठीक है, चलिए ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ठीक है जी, कल फिर दोबारा से मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। ओके जी, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें जी। ओके जी, और जिसको वीडियो को जितना हो सके उतना आगे शेयर कीजिए ताकि जो हमारे हरियाणा गवर्नमेंट के पेपर चले उनमें बच्चों को इससे फायदा जरूर मिले। अभी हरियाणा Police का पेपर और उसके अंदर 20 क्वेश्चन हमारे Reasoning के आए हुए थे, तो इस क्वेश्चन को जितना हो सके, इस वीडियो को जितना हो सके उतना आगे करिए। आपके लिए बनाई गई ये वीडियो, क्योंकि कैलेंडर से क्वेश्चन पूछा गया था। ऐसे मैं आपको टॉपिक ब्लड रिलेशन का भी कराऊंगा। जो भी टॉपिक हमारे आए हुए थे सारे एक एक करके धीरे धीरे हमारे Reasoning के हो जाएंगे। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जी। ओके जी, bye bye, tata, take care जी।